दोस्तों कैसे आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आप में से कई लोग जानते होंगे कि हम अपने चैनल पर गाड़ी के instrumentcluster या डिजिटल मीटर की रिपेयरिंग की वीडियोज डालते रहते हैं। हमने बहुत सारी गाड़ियों के digital meter repair किए हुए हैं। हमने डिस्प्ले से लेकर सर्किट तक का बहुत सारा काम आ, करके उसका रिपेयरिंग का वीडियोज डाला हुआ है। आज हम बोलेरो में करेंगे, लेकिन आज मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इसमें वायरिंग का बताऊंगा, उसके बाद रिपेयरिंग वगैरह तो मैं कर ली है, बट आपको वायरिंग का बताऊंगा क्योंकि एक कमेंट बहुत पहले आई थी, सिर्फ एक कमेंट थी। आ, हो सकता है इस वीडियो से बहुत लोगों को फ़ायदा मिले। तो एक चीज़ है, बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर हमने देखा कि रिपेयरिंग तो बहुत लोग सिखाते हैं, बट वायरिंग कोई नहीं बताता कि ऑन टेबल में टेस्टिंग कैसे करी जाती है, क्योंकि रिपेयरिंग करने वाला तो टेबल पर ही टेस्ट करेगा, गाड़ी पे ले जाके तो टेस्ट करेगा नहीं। तो ऑन टेबल टेस्टिंग के लिए जो वायरिंग होती है वो बहुत कम लोग बताते हैं, बिल्कुल ना के बराबर। तो हम अपने हर चैनल पर, मतलब हम अपने हर वीडियोस पर आपको वायरिंग का जरूर बताते हैं, भले वो पल्सर का हो, अपाची का हो, बोलेरो का हो या फिर अल्टो का हो, किसी भी गाड़ी के instrumentcluster हो, आपको ऑन करना जरूर बताते हैं कि यहाँ यहाँ पर पावर देने से ऑन होता है। ऑन टेबल टेस्टिंग के हर तरीके आपको बताते हैं। तो आपको हमारा चैनल या हमारे सिखाने का तरीका कैसा लगता है कमेंट करके बताना। तो आज मैं बोलेरो में बताऊंगा कि इसको ऑन टेबल टेस्ट कैसे किया जाता है, यानी कि टेबल पे आपको टेस्ट कैसे करना है। इसको वैसे खोलने का तरीका बहुत आसान है, ये पल्सर की तरह इतना मुश्किल तो नहीं होता है। स्क्रू वगैरह इसमें आपको नहीं मिलेंगे, पीछे आपको इस तरीके से लॉक मिल जाएंगे, तो आपने इस तरीके से इसको खोलना है। और यहाँ पर आपको ऐसे दो सॉकेट मिल जाते हैं, इसमें पावर, पावर इसमें दी जाती है सॉकेट पे, और सॉकेट तो मेरे पास नहीं है, बट आपको बता दूंगा कि किस किस पॉइंट पे आपको 12 वोल्ट देनी है इसको ऑन करने के लिए। तो यहाँ पर इस तरीके से इसमें भी लॉक मिल रहे हैं, तो इसको भी हमने खोलना है। देखिए भले मीटर आपको बहुत बड़ा दिख रहा हो, लेकिन खोलने के बाद बहुत ही छोटा ये दिखता है, बस इसकी बाहर की जो बॉडी है वो काफ़ी बड़ी दिख रही है। हमारे चैनल पर क्या आपकी राय है भाई, कमेंट करके बता देना, क्योंकि काफ़ी लोग हमारे चैनल को बहुत पसंद करते हैं और हमारे चैनल से बहुत कुछ सीखते हैं। तो ये रहा भाई बोलेरो का digital instrumentcluster या डिजिटल मीटर भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर जब हम आ, टेबल पे टेस्टिंग करते हैं तो वायरिंग कहाँ पर करी जाती है ये बहुत ज़रूरी है जानना। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, इसमें दो कनेक्टर लगे हुए हैं, एक आपको बड़ा वाला कनेक्टर मिल जाएगा, एक छोटा वाला कनेक्टर मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे बड़े वाले कनेक्टर में पावर दी जाती है, यानी कि 12 वोल्ट इसको दी जाती है, तब जाके ऑन होता है। 12 वोल्ट इसमें कहाँ पर देनी है, यहाँ पर देखिए इसमें पिन संख्या दी गई है और ये इसकी पिन है। अगर आप इसको इस तरीके से रखें तो यहाँ पर इसको इस तरीके से पलटने के बाद आप देखेंगे कि पीछे एक नंबर लिखा हुआ है। ये देखिए, ये फर्स्ट नंबर की पिन है, यानी कि एक जहां पर लिखा है उसके बगल की पिन फर्स्ट नंबर की होती है। और यहाँ पर देखिए ये देखिए, ये है सिक्सटीन नंबर की पिन, यानी कि सबसे लास्ट में सोलह नंबर की पिन मिल जाएगी और यहाँ से सत्रह नंबर की पिन होती है। इसमें जो पिन नंबर्स मैंने इसका जो डेटा फाइंड करा था, जो पिन नंबर्स है इस तरीके से लिखी हुई है, एक से सोलह, उसके बाद ये सत्रह से लेके बत्तीस। ठीक है, आपको फिर समझाऊं, एक से आप गिनोगे यहाँ तक सोलह नंबर की पिन होंगी इस तरीके से, फिर सत्रह आपको यहाँ पर गिनना है, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस बत्तीस। तो यहाँ पर इस तरीके से इसकी पिन गिनी जाती है। ठीक है, फिर से आपको दोहरा दूं, ये एक नंबर की पिन है और ये इधर से गिनोगे, इस तरफ से इस तरफ को गिनोगे तो ये सोलह नंबर की पिन होगी। एक से गिनोगे यहाँ तक सोलह, इसके बाद यहाँ पर सत्रह, उसके बाद यहाँ पर बत्तीस। ठीक है, तो इसमें बत्तीस पिनें दी गई हैं। तो यहाँ पर जो इसमें वायरिंग करी जाती है, एक नंबर की पिन पे बारह वोल्ट दी जाती है और एक के जो सामने वाली पिन है यानी कि सत्रह नंबर की पिन है, इसमें बारह वोल्ट दी जाती है। यानी कि इन दोनों पिनों पर एक और सत्रह नंबर की पिन को आपस में इस तरीके से आप एक वायर लीजिए। पूरा प्रैक्टिकल बताता हूँ। देखिए मेरे सिखाने का मेथड बहुत अलग है, मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल के साथ बताता हूँ और मेरा सबसे ज़्यादा टाइम समझाने में ही लग जाता है, इसलिए काफ़ी लोग बोर भी हो जाते हैं। तो यार सबके लिए सबके हिसाब से हम वीडियो बनाते हैं। हम ये नहीं चाहते कि कोई एक ही अच्छी तरीके से सीखे, हम चाहते कि जो सीखना भी चाहता हो वो भी अच्छी तरह सीखे। तो ये तरीका अपना है। तो यहाँ पर एक वायर ले ली और इस तरीके से हमने इसको कनेक्ट कर लिया, यानी कि दोनों पिनों को आपस में शॉर्ट करके एक वायर निकाल ली, यानी कि दो पिनों में बारह वोल्ट दी जाती है। तो यहाँ पर बारह वोल्ट ये यानी कि बैटरी का ये पॉजिटिव यहाँ पर देंगे हम। अब यहाँ पर नेगेटिव या ग्राउंड कहाँ पर देंगे, ये बहुत बड़ी बात होती है। तो नेगेटिव या ग्राउंड देने के लिए हमें यहाँ पर इसके ग्राउंड पॉइंट को फाइंड करना है। तो ग्राउंड या नेगेटिव एक ही बात है। अब इस तरीके से आपको मल्टीमीटर लेना रहेगा, कंटिन्यूटी मोड पर इसको रखना है। और वैसे जो ग्राउंड का पॉइंट है आपको ये सभी कैपेसिटर के नेगेटिव से कनेक्ट मिलेगा। तो ये कैपेसिटर का नेगेटिव आपके इधर से जुड़ा हुआ रहेगा। ये देखिए, ये अगर पिन की आपको पिन बताऊं कौन सी ग्राउंड की पिन है, तो यहाँ पर इसको रख लेना है और उस पिन पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ग्राउंड की पिन है, यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, पाँचवें नंबर की पिन ग्राउंड की है, आठवें नंबर की ग्राउंड की है, ग्यारह बारहवें नंबर की ग्राउंड की है। इस तरीके से ग्राउंड की पिन जो होगी वो आपकी बॉडी के बाहर से कनेक्ट रहेगी। तो या फिर जो ग्राउंड की पिन होती है ना, वो कैपेसिटर के नेगेटिव से कनेक्ट रहती है। तो इस तरीके से ग्राउंड को फाइंड किया जाता है। या फिर सिंपल सी बात है, आप इधर पे कनेक्ट कर लो, ये देखिए यहाँ पर एक वायर को कनेक्ट कर लो नेगेटिव के लिए, बस सिंपल सी बात है। यहाँ पर भी ग्राउंड मिलेगा, जहाँ पर ये बड़ी बड़ी पट्टियाँ आपको दिख रही है ना, यहाँ पर भी आपको ग्राउंड मिलता है। देखिए ये इसमें ग्राउंड मिल रहा है। तो वैसे कैपेसिटर के नेगेटिव से भी आप लगा सकते हो अगर आप लगाना चाहो, अगर नहीं मिल रहा है, नहीं समझ में आ रहा है तो वैसे आप चाहो तो यहाँ पर भी लगा सकते हो, सिंपल सी बात है। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। तो ये हमारा नेगेटिव यहाँ पर दिया जाएगा और यहाँ पर पॉजिटिव दे दिया जाएगा। तो चलिए अब मैं बारह वोल्ट इसको देता हूँ।
ये रहा बारह वोल्ट का डीसी पावर सप्लाई हमने सेट करा हुआ है और हमने इसको पावर दे देना है। देखिए आसानी से हमारा instrument cluster चालू हो गया है और सामने जो भी इसमें है वो सब लिखा हुआ मिल रहा है। तो यहाँ पर एक रीसेट का बटन, हाँ ये है, ये है ट्रिप ए ट्रिप बी सब इसमें लिखा हुआ है। तो भाई इस तरीके से इसकी वायरिंग करी जाती है। एक बार ऑफ कर लेता हूँ, ऑन करता हूँ, ये देखो, ये देखिए इस तरीके से इसकी वायरिंग करी जाती है। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो अब आप यहाँ पर आसानी से रिपेयरिंग कर सकते हैं। आपको अंदाज़ा चल जाएगा कि यार इसमें क्या खराबी है, उस हिसाब से आपको फाइंड करना है कि कोई ज़्यादातर इसमें मैंने एक चीज़ देखी, ज़्यादातर इसमें भाई ये फ्यूल वाला बर्न, फ्यूल वाला जो ब्लिंक करता है उसकी समस्या देखी गई है और बहुत ही जल्द इसका वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। मैं आपको ऐसे करके दिखा देता हूँ उसको, एक सेकेंड, इसको इस तरीके से मैं फिट करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये देखिए फ्यूल वाला इस तरीके ब्लिंक करता है, बट इसमें आपको जो भी समस्या रहेगी नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। तो देखिए ट्रिप ए ट्रिप बी, इसमें अभी बटन हमने इसको सही से फिट नहीं कराया ना, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको दिखा दिया। तो इसकी वायरिंग इस तरीके से करी जाती है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो भाई कमेंट करके बताना, और ऐसी ही वीडियोज़ हम लेके आते रहेंगे, कुछ नए आपको सिखाते रहेंगे। चलिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।